इस नाष्टे को बनाने के लिए सबसे पहले बावल में आधा कब बारी कटा हुआ पत्ता गोवी डालेंगे पत्ता गोवी को आप चाहें तो कद्दुकस भी कर सकते हैं मैंने बारी कट किया है एक बारी कटा हुआ टमाटर डालेंगे आधी शिमला मेर्चिक बारी कट करके डाल देंगे एक आलो को छील कर कद्दुकस करेंगे मैंने कच्चा आलो लिया है एक मीडियम साइज का प्याज बारी कट करके डालेंगे स्वाधनुचा नमक डाल देंगे आधा चे मचीरा दो बारी कटी हुई हरी मिर्च आधा चे मचीली फ्लेक्स आधा कप सूजी डालेंगे एक चोथाई कप दही डाल देंगे सबी चीजों को मिक्स कर लेते हैं अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे अथे से मिक्स करेंगे पानी हमें ज्यादा नहीं डालना है क्योंकि सब्जियों में भी मॉस्टर है तो हमें बैटा को गीला नहीं करना है तो बैटा को मैंने मिक्स कर दिया है और अब इसे हम 10 मिनिट तक कवर करके छोड़ देंगे क्योंकि इसमें हमने सूजी का यूज किया है तो सूजी अच्छे से फूल जाए अब इसमें हम एक चुटकी बेकिंग सोड़ा डालेंगे आप चाहें तो सोड़े को इसकिप भी कर सकते हैं तो इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं कब बैटर से हम इस तरह से बॉल बना लेंगे अब मैंने एक जाली वाली प्लेट ली है प्लेट को ओईल से ग्रिस कर लिया है और बॉल बना कर हम प्लेट पर रखेंगे तो पूरे बैटर से हम बॉल बना लेते हैं तो इस तरह से मैंने बॉल बना कर प्लेट पर रख दी है अब हम चलते हैं गेस की और एक बर्तन में मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था पानी भी गर्म हो गया है अब हम जाली वाली प्लेट को बर्तन के उपर रखेंगे और इसे कवर कर देते हैं गेस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और 8-10 मिनिट तक बॉल्स को स्टिम होने के लिए छोड़ेंगे तो 8-10 मिनिट हो गए हैं अब हम धक्कन हटा लेंगे सारी बॉल्स अच्छे से स्टिम हो गई है अब हम प्लेट पर से बॉल्स को निकाल लेंगे अब मैंने एक पैन लिया है पैन में हम दो चमच तेल डालेंगे तेल को गर्म कर लेते हैं तेल भी गर्म होने लगा है अब इसमें हम आदा चमच राई डालेंगे आदा चमच जीरा आदा चमच कुटा हुआ खड़ा हरा धनिया डाल देते हैं एक चमच इसमें हम सफेद तिल डालेंगे तो सारे दाने तड़कने लगे हैं अब इसमें में बारी कटा हुआ करी पत्ता डाल रही हूँ सबी को तड़के को मिक्स कर लेंगे और हमने जो बाल्स रेडी की है उसे हम पैन में डालेंगे तो इस तरह से बाल्स को हम तड़के में सिल फ्राइ कर लेंगे इस नाष्टे को बना कर खाने के बाद आप बचार के मॉमोस खाना भूल जाएंगे क्योंकि ये नाष्टे जो है वो हेल्दी बहुत है इसमें हमने सब्चियों का यूज़ किया है और टेल का भी कम यूज़ किया है तो तीन से चार मिनिट तक मैंने बाल्स को तड़के में सिल फ्राइ कर लिया है अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं इस तरह से गर्मा के मॉल्स को आप अपनी मन पसंद चट्मी या टोमाटा सॉस के साथ सारू कर सकते हैं तो फ्रेंट्स कैसी लगी आपको ये रेसिपी तो फ्रेंट्स वीडियो को लाइक जरूर करें और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि जब भी कोई नई वीडियो डालू तो इसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो मिलते हैं को नई रेसिपी के साथ थेंक्यू फ्रेंट्स